नमस्कार, जय CLC. मैं समर चौधरी और आज मेरे साथ सुनील सर हैं।
जी सर,
तो सर सबसे पहले Tecno 24 एस्पिरेंट्स का welcome to the video solution.
बिल्कुल,
और एक बहुत अच्छा एग्जाम अपन ने 5 नवंबर को कंडक्ट करा है 7 स्टेट में, जिसमें अपने को पेरेंट्स और बच्चों का एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, तो बहुत शानदार, बिल्कुल सर।
बहुत शानदार।
तो और आप क्या कहना चाहोगे सर?
समर सर, सबसे मेन चीज़ है कि पहली बार इतना बड़ा एग्जाम कंडक्ट हुआ, सेवन स्टेट में कंडक्ट हुआ, one lakh thirty eight thousand plus students इसके एस्पायरेंट्स बने, इसके भागीदार बने।
बिल्कुल सर, बिल्कुल sir, बिल्कुल सर।
और मैं धन्यवाद देना चाहूँगा उन सभी पेरेंट्स का जो अपने बच्चे को एक स्वर्णिम भविष्य की ओर आगे ले जाने के लिए इस पहले कदम के भागीदार बने हैं। तो जितनी सोच बड़ी होगी उतने ही आपके बच्चे के पंख भी फैलते जाएंगे, उतना ही बड़ा उसका मुकाम भी हासिल होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम धन्यवाद देना चाहेंगे उन सभी Tecno 24 एस्पायरेंट्स का, उन सभी पेरेंट्स का जिन्होंने CLC के ऊपर विश्वास किया और बिल्कुल Tecno 24 के लिए रजिस्टर करवाया।
और अपने बच्चे को रजिस्टर कराया Tecno 24 के लिए।
प्रतिभाओं को तलाश कर तराशने के इस महाअभियान में जो क्लास फिफ्थ से लेकर क्लास ट्वेल्थ तक के स्टूडेंट के लिए कंडक्ट करवाया गया, उन सभी स्टूडेंट को CLC की तरफ से पहले से ही कॉन्ग्रेचुलेशन और जल्द ही उनका रिजल्ट भी डिक्लेयर होगा। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बता दूं इस वीडियो सॉल्यूशन में आपको क्या-क्या मिलने वाला है। आपका जो भी पेपर रहा, उसके जो भी कंटेंट थे, जो भी सब्जेक्ट थे, उसका complete depth wise video solution मिलेगा आपको। और इस पेपर की खास बात जो बच्चों के द्वारा हमें मालूम हुई वो बात थी कि टोटली एनसीईआरटी बेस्ड पेपर होना, एग्जाम ओरिएंटेड पेपर होना। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट सर जिन्होंने पहली बार ओएमआर को अप्रोच किया था, पहली बार ओएमआर बेस्ड पेपर दिया था, तो कहीं ना कहीं एक रास्ता और माइंड का जो एक्सपेंशन है इस चीज़ों को लेकर कि ओएमआर बेस्ड पेपर कैसे होते हैं और कॉम्पिटेटिव अप्रोच कैसी होती है।
बिल्कुल बिल्कुल सर। एक, एक कंपटीशन में आप एग्जाम कैसे देते हैं, 7 स्टेट के बच्चों के साथ अपनी क्लास के एग्जाम दे रहे हैं कि 22 नवंबर को रिजल्ट डिक्लेयर होगा, तो आपको ये पता लगेगा कि मैं 7 स्टेट में मेरी क्लास में बच्चों में कहाँ खड़ा हूँ।
एग्जैक्टली, बिल्कुल, एग्जैक्टली, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो एक बच्चे के लिए बहुत अच्छा कॉन्फिडेंस रहेगा, एक अच्छा प्लेटफॉर्म अपन ने दिया है बच्चे को, तो बच्चे के लिए भी बहुत बेनिफिशियल रहेगा।
बिल्कुल,
प्लस आपको पता ही है कि एग्जाम के साथ में अपन एक डिटेल्ड वाइज अपन मार्कशीट प्रोवाइड कराएंगे, उस बच्चे को पता लगेगा कि इस, इस टॉपिक से मेरे सवाल आए थे, कौन सा टॉपिक मेरा कमज़ोर है, कौन सा मेरा स्ट्रॉन्ग है, कि जब मेरे, मेरी क्लास का जब मेरा एनुअल एग्जाम होगा या जो इलेवन ट्वेल्थ का बच्चा जब मेरा NEET का एग्जाम होगा या JEE का एग्जाम होगा, तो मुझे कौन से टॉपिक्स पर और ध्यान देना है, मेन फोकस कौन और किस टॉपिक पे करना है।
हम्म, एग्जैक्टली, हम्म, हम्म, हम्म। हाँ, जब मेन फोकस कौन से टॉपिक पे है। और सबसे खास बात ये भी रही कि बच्चों ने जो सिलेबस पढ़ा था ना अपने स्कूल में, उसी के ऊपर बेस्ड ये पेपर कंडक्ट करवाया गया। अभी जो रिमेनिंग सिलेबस है उससे कोई भी सिंगल क्वेश्चन भी नहीं होना, ये बच्चे के अंदर फिर से एक कॉन्फिडेंस के लेवल को अराइज करता है।
बिल्कुल सर।
तो रिजल्ट डिक्लेरेशन डेट के बारे में और जो आंसर की अपलोड हुई, आज ये वीडियो सॉल्यूशन हो रहा है, एक बार मैं फिर से चाहूँगा कि इनकी डेट्स क्या-क्या रहेंगी सर।
अपन ने 5 नवंबर शाम 5 बजे Tecno 24 की आंसर की अपनी वेबसाइट पे अपलोड कर दी थी।
जी
आज 8 नवंबर रात को 8 बजे कंप्लीट पेपर का solution in English and Hindi medium separately अपन अपने CLC Sikar के यूट्यूब चैनल पे अपलोड करने जा रहे हैं।
दोनों मीडियम बिल्कुल।
और उसके बाद 22 नवंबर को अपन Tecno 24 का 5 बजे रिजल्ट डिक्लेयर करने वाले हैं, मेगा अनाउंसमेंट हो जाएगा।
मेगा मेगा अनाउंसमेंट होने जा रहा है। आपने क्या जीता है, क्या कैश जीता है, क्या स्कॉलरशिप आपको मिलने वाली है, इस सब का अनाउंसमेंट मैं कहना चाहूंगा एक कुबेर का खजाना है जो 22 तारीख को खोला जाएगा और आपने उसमें क्या-क्या भागीदारी निभाई है वो सब कुछ।
बिल्कुल सर, और आपने बिल्कुल sir. So all the best for your result.
All the best.
Thank you. जय CLC.
Hello, myself Kuldeep Rathod, Team Mathematics CLC Sikar. We are going to discuss the math section of the Techno 2024 for class 5th. Fill in the blanks such as to make the statements below true. Fill in the blanks. So let's say x is the x is the number which occupy this fill in the blank. So 23 plus 28 divided by x is equals to 30. Now transfer 23 to that side, 28 by x. We get here 28 by x equal to 30 minus 23, that is 7, and 28 by 7 4 is 28. So 4 by x equal to 1. So 1 x, x is multiplied with 1. So 4 equal to x. The value of x is 4. Now answer is option 1. Now proceed for question number 2. Find the value of a if 11 plus a upon 97 minus 94. 11 plus a. 97 minus 94 is the 3. 3 equal to 5. 5 into 3, 15. So 11 plus a equal to 15. So value of a is 15 minus 11. 11 is transferred to here. So 4 is the value of a. Option number 1 is the correct answer. Now proceed the simplest form of 5 by 6 into 2 by 9. So 5 by 6 into 2 by 9 and, and 2 by 9 is divided by 6 by 7. So interchanging into multiply, we have to just reciprocate this number. 6 by 7 become 7 by 6. Now cancel 2, cancel 2 by 6 3, and 5 by 27 plus 6, 3, 7 by 27. So 12 upon 27. By taking LCM 27 as 27 and 5 plus 7 is 12. Now Divide it by 3, 4 upon 9 3 is 27, 4 by 9, 4 by 9, which is the 4 by 9, 9 3, 9 3 is 9 4 is and 9.44 is the answer. 0.44 is the first option. Now for question number 4, a person has a sum of rupees 1350 in which he can buy exactly 5 tickets. So in 1350 rupees he can buy 5 tickets. So price for one ticket, price for one ticket is 1350 upon में 5, that is 270, 270. How much more money will he need if he buys 7 tickets? So price for 7 ticket, that is 270 into my 7, 1890. Now we have to find the money which spent by more, that is 1890 minus 1350 for 2 tickets, that is 0 4 5. So 540 rupees he have to spend more for buy 7 tickets, uh, rather than 5 tickets. Now, now question number 5, that is 2 and 2 by 3, 5 and 1 by 2 and 3 by 8. We have to multiply these three fraction. These two first two are the mixed fraction, so we have to make it to simple fraction, that is 2 and 1 by 3. 2 and 1 by 3, that is 3 into 2 6, 6 plus 2 8, 8 by 3. First fraction is 8 by 3, and 5 into 2 10 plus 1 11 by 2 and 3 by 8. Now 3 and 3 is cancelled out, 8 and 8 is cancelled out, it is 11 by 2. In simple fraction, in mixed fraction, sorry, 5, 5 to the 10 and remainder is 1, so 1 by 2, 5 and 1 by 2. Option number 3 is the correct answer. Now question number 6, the product of the least two digit number and 30. Least two digit number is the number that is 10, and 10 is multiplied with 30. So answer is 300, option number 1. Now next question 6, the gardener bought 525 pine trees. 525 pine trees. He wants to plant 15 trees in each row. 15 trees.
15, 15, 15 and so on. Let number of rows equals to x. Number of rows equal to x. So total trees are 525. So x equal to total trees upon number of trees in one line, that is 15. 525 upon 15. So 5, 5 3 45, 7 5 5 35, 15 5 75. So x equal to 35. So here he can plant into 35 rows. Answer is 35. Now question number 8. Find the missing number. 35, 35. It is common, so cancelled out. 47, 47, 47. So here 47 and 564. So it is for fill in the blanks 564 into 47, 47 into 564. So next question is 9. The product of greatest two digit number. So greatest two digit number is the number that is 99 and smallest four digit number that is 100, sorry 1000. If we have to multiply these numbers, then we get double nine triple zero. That is option number second. Now question number 10. Reciprocal of 8 by 9, that is 9 by 8, or we can transfer sign with any number, that is minus 9 by 8 or 9 by minus 8 or minus 9 by 8, any of these number, that this option is here. So option number third is the correct answer. What fraction of given figure is shaded? Each rectangle has equal area. So there are 10 rectangle. Okay, 10 rectangle and shaded rectangles are 1, 2, 3, 4. So 4 by 10. 4 by 10 portion is the shaded. So final answer is 2 by 5. 2 by 5, it is in third option. Now question number 12. From natural numbers 1 0 1 2 1 1 9, 1 0 1 1 0 2 and so on 1 1 9. There are 19 numbers. So total numbers are 19 and we have to find out the prime numbers. So 101, 103, 105. 105 is prime? No. 107 or 113 and other number is 119. 119, no, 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 119 is not the prime. 1 1, 109, sorry, that is 109.
So 119 is composite number, that is divided by 7. 1, 2, 3, 4, 5. So total prime number in this range are 5. So portion, fraction of prime to the natural number. So 5 are prime and total are 19. So 5 by 19 is the fraction for prime to the natural number, that is 5 by 90. So question number 13, which of the following is arranged in ascending order? We have to arrange these 5 numbers fractions in ascending order. So first of all we have to make denominator equal for all of them, that is LCM, that is LCM of these 5 numbers, that are 4, 14, 7, 8, 16 and 4. It is equals to 16 into 7, because 16 is the power, give, give the power of 2 highest and 7 is the other common, all are 2, there is no number other than 2 and 7. Highest power of 2 is 16 and 7 is the next number. So 16 into 7. So 5 by 14 will become, by multiplying 8, it will become 16 into 7. So 8. Next is 4 by 7. We have to be, make it 16 into 7. So multiply it 7, 16. 3 by 8, it will be multiplied by 14. 18, 8 into 14 is 16 into 7. 1 by 16, multiply it by 7, and 1 by 4. 1 by 4, that is 28, 28. So it will become 14 into 8, it is 16 into 7, and 40, 64, 7 into 16, this is 48, 48 no, 42 upon 7 into 16, 7 upon 16 into 7, 28 upon 16 into 7. In ascending order, so biggest number is 64 by 7 into 16. 64 by 7 into 16 is 4 by 7. So 4 by 7 is the biggest number first, and after that, that is 42 by 7, 42, 42 यानी 3 by 8, तो ये आ जाएगा second, it is second. So 4 by 7 is the biggest, 4 by 7, 3 by 8. After that 40 means 5 by 14, 5 by 14, and 1 by 4, 1 by 16, 1 by 4, 1 by 16. So third option is the correct answer. Now question number 14, if 3 by 4 equal to x by 28 equal to y by 32, x by 28 is also equal to 3 by 4 and y by 32 is Equals to 3 by 4. 4, 7, 28. So x equal to 7 into 3, that is 21. 4, 8, 32. Y equal to 3 into 8, that is 24. So 21 and 24 are the values of x and y respectively. So option number 4 is the correct answer. What will be the value of 5 and 1 by 6 minus 3 and 4 by 9? 5 and 1 by 6 will become 5, 6, 30 plus 1, 31. So 31 by 6 minus 27, 9 into 3 is 27, 27 plus 4 is 31 by 9. Here 31 can be common, 31, 1 by 6 minus 1 by 9, 9 minus 6 upon 9 into 6, or 31 is always there. It is 3, 9 minus 6 is 3. So 31 into 3 by 9 into my 6, 3 3 is 9, 3 into 6 18, so 31 upon 6 8, 6 into 3 is 18. 31 upon 18. Option number second is correct answer. Now question number 16, which of the following are like fraction? Like fraction are the fraction whose denominator are equal. So 9 and 9 is equal. Option number 3 is answer. Find the value of 2 and 1 by 2. 2 and 1 by 2 is 5 by 2 minus 1 by 3 plus 1 by 6 minus 1 by 12. So LCM of 2, 3, 6, 12 is 12. Now 2 is divided by, sorry, 12 is divided by 2, we get 6, 6 into 5 is 30, 3, when divided by 12 by 3, it get, it give 4. So 4 into 1, 4, 6, 12 by 6 means 2, 2 into 1, 2 minus 12, 1. So 30 plus 2 means 32 minus 5 is 27. So 27 by 12. After dividing by 3, 9 and 4. So option number 4 is the correct answer. Equivalent fraction of 10 by 12, that is divided by dividing 2, it gives 5, it, it will give 6. So 5 by 6 is the answer, first option. Which of the following option is incorrect? 3 by 4 and 2 by 3. It is 0.75 and it is 0.663, 66. So it is correct. 4 by 5 is 0.8 and 1 by 3 is 0.666. So 1 by 0.8 is greater than 0.66. Now 9 by 7 is greater than 1 because 7 is 9 is greater than 7, numerator is greater than denominator, so number is, is greater than 1, so it is also correct. 1 by 2 is less than 1 by 4, 1 by 2 is 0.5 or 1 by 4 is 0.25. So it is wrong statement. So our option is fourth. Now find the value of this 1 and 1 by 2, it will become 3 by 2 minus 1 by 3, 2 and 1 by 2, it will become 2 and 1 by 2, 5 by 2. Now plus 1 and 3 by 4, that is 7 by 4 minus 12, 3 into 1 by 12 means 12 into 3, 36, 36 plus 1, 37 by 12, that is 37 by 12 minus 7 by 4 plus 5 by 2, 3 by 3 by 2 minus 1 by 3, that is 3 3 is a 9, 9 minus 2 in 7, 7 by 6, 37 by 12 minus 7 by 4. Now 6 into 5, 6 into 5 is 30. No, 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 6 is the LCM. So here 6 is divided by 2. So 3, 3 into 5, 15 minus 7. 15 minus 7 is 8, 8 by 6. 37 by 12 minus 7 by 4, or here 8 by 6. 8 by 6 means 4 by 3. 37 by 12 minus 7 by 4 minus, sorry, plus 4 by 3. Now LCM is 12. 21 plus 16 minus 37 by 12. 21 plus 16 is also equals to 37 by 12. 37 by 12, that will become 0. Our option number 4 is the correct answer. Find 1/4 of 3 by 8. So 1/4 of 3 by 8 means 3 by 8 is multiplied by 1 by 4. So it is 3 into 1 upon 8 into 4. So it will become 3 upon 32. Now question number 22, multiply 25, 2 by 5 and 35 by 21 and write your answer in simplest form. So simply it can be multiplied 2 by 5 and 31 by 21. Now 5, 7, 35, 7, 3, 21. So it is 2 by 3. Answer is the option number third. Find the value of 5 and 2 by 3. It is 15 plus 2, 17 by 3, and 2 and 4 by 3, that is 6 plus 4. 6 plus 4 means 10 upon 3 and divided by 1 and 2 by 3, that is 5 by 3. Now 17 by 3 into 10 by 3 into, if we change divide into multiply, then we have to reciprocate the number 3 by 5. 2 3 3 cancel. So it will become 17 into 2 upon 3, that is 34 by 3. So option number fourth is the correct answer. Provide the number in the box such that 3 by 5 into, into let's say this number is y equal to 24 upon 75. Now y is 24 upon 75, 5 with 24 and 3 goes with 75. 5, so it is 25 and 3 it is 8. So 8 upon 25. Here box contain the number 8 upon 25, 8 upon 25, sorry, 8 upon 15. 5 15, 5 into 15 is 75. So 8 upon 15. So option number 2 is the correct answer. Now last question is 25. A car runs 16 kilometer using 1 liter. For one 16 kilometer it consumes 1 liter petrol. Now he has to cover the distance and he has 2 and 3 by 4 liter petrol. 2 and 3 by 4 liter petrol means 8, 3, 11. 11 by 4 liter. How much distance? So in 1 liter he, it can goes for 16 kilometer, and for 11 by 4 the total distance is 11 by 4 into 16. So 4, so 11 into 4, that is 44 kilometer. So for 11 upon 4 liter petrol he can go this 44 kilometer. Option number 4 is correct. Thank you very much.
Hello friends, I am Nilesh Plania, Math faculty CLC Sikar. Now we are making the video solution of the CLC Tecno 24 subject math. Question number 26. Coding decoding related question बन रहा है हमारा। In a certain coded language, T R E A S O N is written as R K W W I N X. Is that clear? Then we know that plus 4, next minus 4, plus 4, minus 4, plus 4, this one is minus 4 and this one is the plus 4. Is that clear? Next, plus 4, minus, plus, minus, plus, minus, and this one is plus. P, T, minus 4, K, plus 4, Y, minus 4 means almost H, plus 4 matlab X, minus 4 means N, and plus 4, 25.9 C. Pattern, is that clear? Plus 4, minus 4, plus 4, minus 4. Then number N U M B E R, plus minus plus minus plus minus. Is that clear? Plus 4 R, minus means 17 plus 4, then Q plus 4, Q minus 4 means X, plus 4 means I, and minus 4 means N, means N I X double Q R, N I X double Q R. Option number first is a right answer. In the certain code N I G S T means N minus 1, I minus 2, minus 3, minus 4 and minus 5. Is that clear? I think same pattern is that minus 1, minus 2, minus 3 and minus 4. Then minus 1, 1, 2, 3, 4, 5. Is that clear? 14 minus 3, I, 4 A, E minus 3, B, 18 minus P and 7 minus 1, F. I A B P F. Option number first is a right answer. Then in the certain language system is coded in this one, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1, minus 1 and minus 1. मतलब complete, uh, series, make the series as a minus 1, then minus 1, U minus 1, T, minus 1, T, minus 1, minus 1, minus 1 and minus 1. T M B K D, T M B K D, T M B K D. Option number first is a right answer. A man started walking towards west. He turned right, then right again, and finally turned left. In which direction was he walking now? North. Option number first is right. Which figure is the exact mirror image of the given word and the figure? Next, N O I S S I M. This one. Then delete, delete for M, N M S N I. Option number fourth is a right answer. In the figure, which is the exact mirror image? Exact mirror image in this way. Option number fourth is the right answer. Arun ranked 17 in the class of the 31 student. What is rank from the last? Matlab left plus right minus 1 equals to 31. Then x equals to 31 minus 16, 11 minus 1, 2 minus 1, 15th. Option number second is a right answer. In the class of the Rajan got 11 in the rank and he was 31 from the bottom of the list of the boys passed. Rajan is getting the rank is the 11th rank and he was 31st from the bottom of the list of the boys passed. Matlab total boys passed. Total boys passed equals to 11 plus 31 minus 1 equals to 2 4 minus 1 equals to 41 student total passed. There are the 3 did not take the examination, 3 extra and 1 is a failed. Matlab 4 5 45. Matlab total student means 45. Find the missing number. This one is that 2 2 is 4 plus 1, 5 2 is 10 minus 1 9, and 9 2 is 18 plus 1 19. Next 19 into 2 minus 1 37, and 37 into 2 plus 1 7 2 is 14, 3 3 6 or 7 plus 1 75. Option number first is a uh, sorry, option number second is a right answer. Find the missing term. 56 90 means I think 34 10 38. I think here 42 9 4 13. I think here 52, this one. And now we are getting that 8 4 64, 8 14 2 64. Then make the next series. This one is the 8 10 12, I think 12, or next is a 14, means 8 or 78, 8 8 16, 7 4 11, 11 or 1 to 12 or 3 3 26. Option number fourth is a right answer. Is that clear? Next, select the figure that will come next in the following figure. This figure comes in this way, and now next one. This is the uh, anti-clockwise, move there, again anti-clockwise, move there, and again anti-clockwise, move there. Means option number first is not, sorry, second is not, this one is not, this one is not. Option number first is uh, I think right. This one, now again, now again, upper position, and huh, then first is a right answer. Okay, next 1 2 3 2 3 3 3, we have only a third option. 1 1 2 1, मतलब 1 2 3 means here 3 1 1 1 1 2 2 2 3 3 3 means here 3. Select the figure in the given next. Two circles, they shifted downward, increasing plus 1, and this one plus 1 and this one 4 in sorry increase, this one same, triangles are going upward same, and increases circle 1, and again triangles are same and 1 increases, triangles are upper upper position, triangles are the same, means 4 triangles and downward 4 circles, 4 triangles and 4 circles, only option number fourth. Identify the following female sisters and teachers. We know that the sisters are female and this one, option number fourth is the right answer. Which answer the exact mirror image of the given word and figure? Then here, then triangle is there, There, and we make the circle. Now this one and this position dark towards here and there, such type of the figure we make the diagram. And this type of the figure in the option number third, sorry, this figure comes here, not here. This is here and this is here, this figure here and this is here. Then option number first is not right, sorry, third is not right, first is right. Okay, thank you.
Students, myself Narendra Kumar, Team Physics CLC Sikar. Today we are going to solve physics section of class 5 in Techno exam, which starts from question 41. 250 ml is equal to, to convert ml into liter, 1 liter means 1000 ml, so we have to divide it by 1000, so it will be equal to 1 by 4 liter, and so correct option will be 1. Next question 42. First option 100 decameter, 1 decameter equal to 100 decimeter, so it will be 10,000 decimeter. So first option is correct. Second, 1000 decimeter and 1 decimeter is equal to 10 centimeter, so it will be 10 ki power 4 centimeter, that is also correct. Third, 1 kilometer equal to 1000 meter, it's also correct. Fourth, 10 decameter and 1 decameter is equal to 100 decimeter, so that have to be 1000 decimeter. So incorrect option will be 4. Let's move to next question 43. How are the following similar? Lever, inclined plane and pulley wheel. So all are simple machines, no need to think too much. Next question number 44. In second class lever, in second class lever, in second class lever, load is in middle and, and in one end is fulcrum and on the another end force is applied. So correct option means load is in the middle. So correct option will be 2. Let's move to the next question. Which two simple machine does wheelbarrow use to make work easier? Wheelbarrow uses wheel axle and a lever. Very common machine which have to be seen by you. So correct option wheel axle and lever. Next question. Which of the following is thinnest layer of earth? Thinnest layer of earth is crust. That is outermost layer of the earth that consists of 1% of the volume of entire earth. Next, Which one of, one of the following describe the lithosphere? Lithosphere means crust plus upper part of mantle. So correct option will be 2. These you have to know about the different layers of the earth. 48. Which of the following form of energy is required to boil the water? To boil the water we have to supply heat energy. So required energy will be heat energy. Next, an object is released from a certain height above the ground. Just at the time it touches the ground, it will possess kinetic energy, because energy possessed by a body due to position above the surface of earth will be potential energy, and when body falls from this height, it will convert into kinetic energy. So option 3 will be correct. Next, select the pair of forces which are contact forces. Contact forces are friction force, muscular force and tension force. So correct option will be 3. So we have completed physics section of this paper. I hope all of you have done your paper very well. Thank you.
Hello student, हम लोग बेटा आज CLC Tecno 2024 का पेपर सॉल्व कर रहे हैं, fifth class English medium, question number 51 chemistry का पोर्शन हम लोग शुरू कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 51 के अंदर जो आपसे पूछा गया है वो पूछा है बेटा solar energy in which type of natural resources. Solar energy कौन से टाइप का नेचुरल रिसोर्सेज है? बेटा हमको खूब पता है बेटा ये इनएग्जॉस्टिबल है, मतलब ये कभी खत्म नहीं होगा, कभी इसका फिनिश नहीं हो सकता, that is inexhaustible resources. Forest act, forest act सबसे पहले बनाया गया था 1927 के अंदर, कोई खास क्वेश्चन नहीं है। Which process the opposite of evaporation? Evaporation के अपोजिट में कौन सा प्रोसेस होता है? ये कह रहा है बेटा इवेपोरेशन का मतलब क्या होता है कि जब लिक्विड को गैस में कन्वर्ट करना है, अब वापस से गैस को लिक्विड में यदि कन्वर्ट करना है तो उसको अपोजिट बोलेंगे, तो वो प्रोसेस होता है बेटा कंडेंसेशन। वाटर बॉयल, जब ये बोला पानी जब बॉयल होता है तो क्या बनता है? स्टीम बनती है, वो पता है steam. Next, total water is conserved by water cycle, Lallu question. Heavy particle that settle down are called, ये कह रहा है कि बेटा जब हैवी पार्टिकल जब वाटर में सेटल डाउन होते हैं तो उन हैवी पार्टिकल को क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं सेडिमेंट्स। क्या बोलते हैं बेटा? Sediments. Conversion of solid into gas without changing into liquid, सीधे सॉलिड का गैस में कन्वर्ट होना लिक्विड में चेंज हुए बगैर, उस प्रोसेस को क्या बोलोगे? सब्लिमेशन। क्या बोलेंगे? Sublimation. The conversion of ice into water is an example of, ये कह रहा है बेटा आइस का वाटर में कन्वर्जन, ये रहा आइस और इसका वाटर में कन्वर्जन, मतलब क्या बोल रहा है कि यहाँ पे जो आइस है वो वाटर में मेल्ट हो रही है, है ना? तो मेल्ट वाले प्रोसेस को क्या बोलते हो? Melting.
एयर प्रेशर को किसमें मेजर करते हैं, कौन से इंस्ट्रूमेंट से एयर प्रेशर मेजर होता है, तो बेटा वो कौन सा है, barometer. Which of the following, uh, climate condition found in the north most India? North most, north most India के अंदर कौन सा टाइप का क्लाइमेटिक रीजन मिलता है, तो बेटा सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट। सिंपल क्वेश्चन है, तो ऑप्शन नंबर 4 सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट। ये आपका सिंपल सा टेक्नो का सॉल्यूशन था क्लास फिफ्थ का केमिस्ट्री का। उम्मीद है आपके सभी क्वेश्चन सही हुए होंगे। थैंक यू, जय श्री।
Hello students, I am Ritika. आज हम CLC Tecno एग्जाम का सॉल्यूशन कर रहे हैं। Subject bio, class fifth English medium का सॉल्यूशन है। हमारा first question, features of birds are. Birds के फीचर्स क्या होंगे इसके अंदर से? Their body shapes, body shapes उनके फीचर में आ गए। Smooth waxy feathers, hollow bones, then beaks. ये सभी क्या हो जाएँगे, अडेप्टेशंस में आएँगे। Which are the flight adaptations. यहाँ पे अडेप्टेशन पूछा था तो अडेप्टेशन कौन से हो जाएँगे हमारे आंसर के लिए? हमारा आंसर आएगा fourth option. Then the next question is given below are adaptation of aquatic animals. Aquatic animals की अडेप्टेशंस हमने बतानी है यहाँ पे। और स्ट्रीमलाइंड बॉडी, ये भी अडेप्टेशन में आती है। ट्रैकिया अडेप्टेशन में नहीं लेके चल रहे हम ये चीज के लिए। Next, webbed feet, gills and fins. अब question, aquatic animal move easily in the water using which above helping adaptation. कौन सी अडेप्टेशन हेल्प करती है इन सब में? तो अडेप्टेशन कौन सी हेल्प करी है? A, C, D and F, ये सारे फीचर्स के साथ आएगा। तो हमारा आंसर इससे क्या निकल रहा है? हमारा fourth option, first, third, fourth and fifth option के लिए आ जाएगा। Now the next question is which of the following is correct paired. हमने आंसर निकालना है, हमारा करेक्ट पेयर कौन सा हो जाएगा? करेक्ट पेयर निकालना है। टाइफाइड, डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग, ये क्वेश्चन के लिए तो नहीं हो सकता हमारा। Diphtheria, red rashes on the body, ये भी नहीं होगा। अनीमिया, फीवर, बॉडी एक नहीं हो सकता। Jaundice, yellow colour eye, nail and urine. हमारा आंसर क्या निकल के आ जाएगा यहाँ से करेक्ट पेयर के लिए? हमारा आंसर आएगा यहाँ पे fourth option. Now the next question is the muscle which is under our control and helps in the movement. हमारी बॉडी के अंडर कंट्रोल कौन से वाले चल रहे होते हैं जो हमें हेल्प करते हैं, हमने बताना है। तो डायरेक्टली आंसर है उसका, तो क्या आंसर आ जाएगा हमारा? फर्स्ट ऑप्शन स्ट्राइएटेड मसल्स हमारा आंसर आएगा। Now the next question is which of the following is protection covering over heart and lungs. Lungs को कवर करने के लिए और हार्ट को कवर करने के लिए प्रोटेक्टिव कवरिंग जो प्रेजेंट होगी वो क्या होगी यहाँ पे? वो कवरिंग क्या हो जाएगी? डायरेक्टली आंसर आ रहा है यहाँ से, तो रिबकेज वो कवरिंग के लिए हो जाएगा। Now the next question is A tough covering of seed is, एक टफ कवरिंग क्या होती है एक सीड के लिए हम बताएंगे तो वो क्या होगी, डायरेक्ट क्वेश्चन के लिए है, देखते ही पता चल रहा है यहाँ पे आंसर हमारा क्या आएगा। यहाँ पे सीड कोट एक कवरिंग होगी जो सीड को कवर करने का काम करती है। Now the next question is name the crops which are grow from June to October month in India. यहाँ पे जून से अक्टूबर मंथ के अंदर India में कौन सी क्रॉप की ग्रोथ हो जाएगी, तो यहाँ पे आंसर हमारा क्या आएगा, यहाँ पे खरीफ क्रॉप्स के लिए आएगा, answer number second. Next question, road safety command. Road safety command आपने बतानी है, यहाँ पे क्या होगा, ड्रंकन ड्राइविंग नो, हो ही नहीं सकता, रेड लाइट जंपिंग नहीं हो सकता, अबाइंडिंग रेड स्पीड लिमिट, हमें यहाँ पे एक स्पीड की लिमिट जो भी होती है उसे कंट्रोल करके चलना होता है, तो आंसर तो यहाँ से थर्ड। फिर भी फोर देखिए, वायलेटिंग लेन ड्राइविंग हो ही नहीं सकता, तो हमारा आंसर क्या निकलेगा यहाँ से, थर्ड ऑप्शन हमारा आंसर होगा। Now the next question is an injury to ligament is, ligament में इंजरी बतानी है, लिगामेंट क्या करता है, बोन टू बोन अटैचमेंट करवाने का काम करता है टिश्यू, तो यहाँ पे फ्रैक्चर, टेटनस, रेबिस, स्प्रेन्स, तो हमने ये बताना था इंजरी अगर लिगामेंट में होती है तो क्या होगा, वो क्या हो जाएगा, स्प्रेन्स, तो आंसर नंबर क्या आएगा, फोर्थ ऑप्शन हमारा ये आंसर आएगा। Now the last question is which of the following precaution you should take if diarrhea spreads rapidly through your town. अगर टाउन में डायरिया वो स्प्रेडिंग हो रही है तो प्रिकॉशन क्या यूज करनी है हमने यहाँ पे, प्रिकॉशन के लिए आ जाएगा drink only clean boiled water. Answer तो वैसे यहीं से पता चल रहा है, फर्स्ट ऑप्शन हमारा आंसर आ रहा है। फिर भी देखिए cover open baskets of water नहीं है, spray insecticides around your no, cover your nose while you sneeze. हमने पर्टिकुलरली डायरिया के साथ कनेक्शन बना के चलना है, तो डायरिया के साथ पर्टिकुलर कनेक्शन में चार ऑप्शंस में से हमारा आंसर क्या निकल के आ रहा है यहाँ पे, हमारा आंसर यहाँ से आ रहा है फर्स्ट ऑप्शन के लिए। यह हमारा टोटल वीडियो सॉल्यूशन था। थैंक यू, जय CLC.
नमस्कार, मैं गोविंद गजानी CLC Sikar से मैथ्स के फैकल्टी। CLC द्वारा आयोजित टेक्नो 2024 जो 5 नवंबर 2023 को संपन्न हुआ था, राजस्थान सहित 7 राज्यों के अंदर ये पेपर हुआ था, जिसके अंदर बच्चों ने बहुत उत्साह के साथ में बढ़ चढ़ के परीक्षा में भागीदारी, अपनी भागीदारी पेश की थी। और बच्चों ने जो class fifth, six, seventh, eight, nine, tenth, eleven, twelfth, eleven twelfth के साइंस मीडियम के बच्चों ने एग्जाम दिया था। फिफ्थ क्लास में मैथ्स का, मैथ्स का जो पोर्शंस है, मैथ्स के पोर्शंस का हम सॉल्यूशन देखते हैं। पहला जो क्वेश्चन दिया हुआ था, रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए जिसमें दिया गया कथन निम्नलिखित है। ये कह रहा है तेईस, तेईस के अंदर हम 28 में कुछ भाग देंगे और हमारा क्या आएगा, 30 आएगा। तो हमें पता है 28 में किस किस का भाग जाता है, 28 में एक तो 2 का भाग जाता है, 28 में और एक 4 का भाग जाता है और एक 28 में 7 का भाग जाता है। उसके अलावा किसका जा सकता है, 1 का। 28 में अगर 1 का भाग देंगे और ती-, 23 जोड़ेंगे तो 30 आएगा नहीं, अट्ठाईस में दो का भाग देंगे, अट्ठाईस में दो का भाग देंगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठाईस में दो का भाग देने पे चौदह आ जाएगा, तेईस जोड़ेंगे नहीं आएगा। अट्ठाईस में चार का भाग देंगे, अट्ठाईस में चार का भाग दिया सात आया, सात में तेईस जोड़ दिया तो कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो हमें क्या होगा, आंसर आ जाएगा चार। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड, ए का मान ज्ञात कीजिए यदि ग्यारह प्लस ए बट्टे सतानवे माइनस चौरानवे बराबर पांच। सतानवे माइनस चौरानवे कितना होता है हमारा तीन, तीन को पांच से गुणा वर्ज्य गुणा कर दी, कितना हो गया पंद्रह। तो ग्यारह प्लस ए बराबर कितना हो गया पंद्रह। इससे ए का मान कितना आ गया, ए बराबर हो गया हमारे पास चार, ए का मान चार। Option number first will be correct answer. Question number third में आपको क्या दिया हुआ है, पांच बट्टे छह गुणा दो बट्टे तीन प्लस दो बट्टे नौ भाग में छह बट्टे सात। भाग दिया हुआ है तो भाग, भाग में बिन का भाग दिया हुआ होता है तो लास्ट वाले जो आपका बिन होगी उसको क्या कर देंगे, उल्टा कर देंगे और गुणा में लिख देंगे। तो क्या हो गया, पांच बट्टे छह गुणा दो बट्टे नौ प्लस दो बट्टे नौ भाग है तो गुणा कर दो, कितना हो गया सात बट्टे कितना छह। ठीक है, अब क्या करेंगे यहां पे हमने क्या किया, दो के पाड़े से एक बार, दो के पाड़े से तीन बार, दो के पाड़े से एक बार, दो के पाड़े से तीन बार, ये क्या हो गया पांच बट्टे सत्ताईस और ये हो गया हमारे पास सात बट्टे सत्ताईस। इसको जोड़ेंगे कितना हो जाएगा हमारे पास बारह बट्टे सत्ताईस, तीन के पाड़े से गया चार बट्टे नौ और चार में नौ का भाग देते हैं तो कितना आता है जीरो पॉइंट चार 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 चार, मतलब जीरो पॉइंट चार चार। तो option number first will be correct answer. यहाँ पे दिया हुआ एक व्यक्ति के पास तेरह सौ पचास रुपए की राशि है जिसमें वो प्रदर्शनी में क्या कर सकता है, पांच टिकट खरीद सकता है। पांच टिकट खरीद रहा है, पांच टिकट की प्राइस कितनी दे दी तेरह सौ पचास। पांच टिकट, पांच टिकट बराबर कितने हो गए तेरह सौ पचास। तो एक टिकट, एक टिकट, एक टिकट कितने का होगा, तो तेरह सौ पचास में, तेरह सौ पचास में हमने पांच का भाग दे दिया, कितना हो गया रुपए दो सौ सत्तर। अब ये कह रहे हैं कि यदि वह सात टिकट खरीदता है तो उसे और कितने रुपए देने पड़ेंगे। पांच टिकट तो उसने लिए हुए हैं, पांच लिए हुए कितने चाहिए दो, मतलब और कितने चाहिए प्लस दो और, दो और चाहिए, मतलब टिकट कितने चाहिए दो चाहिए। तो दो इंटू दो सौ सत्तर कितना हो जाएगा रुपए पांच सौ चालीस। तो पांच सौ चालीस कौन से ऑप्शन में है, तो option number first will be correct answer. Okay, आपको दिया हुआ है दो सही दो बट्टे तीन गुणा पांच सही एक बट्टे दो गुणा तीन बट्टे आठ। दो सही दो बट्टे तीन कितना हो गया आठ बट्टे तीन। पांच सही एक बट्टे दो गुणा कितना हो गया ग्यारह बट्टे दो गुणा तीन बट्टे आठ। आठ से आठ कट गया, तीन से तीन कट गया, आया क्या ग्यारह बट्टे दो। ग्यारह बट्टे दो को हम क्या बोल सकते हैं पांच से एक बट्टे दो। Option number second will be a correct answer.
दो अंकों की सबसे छोटी संख्या और 30, दो अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है? 10 और 30, इनको गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? 300। तो 300 आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट। एक माली 525 देवदार के पेड़ खरीदे और प्रत्येक पंक्ति में 15 पेड़ लगाना चाहता है। एक पंक्ति है, इसमें पेड़ कितने लगेंगे? 15 पेड़ लगेंगे, ठीक है। तो उसके पास कुल पेड़ कितने हैं? 525। तो हम क्या करेंगे, एक पंक्ति, एक पंक्ति में पेड़, पेड़ कितने हैं आपके पास? 525, ठीक है। कुल पंक्तियां, कुल पंक्तियां, तो पंक्तियां कितनी होगी? तो हम क्या करेंगे, हम क्या हम करेंगे यहां पे 525 में हम 15 का भाग दे देंगे। 15 का भाग दिया 3 बार और 5, 35 विल बी करेक्ट आंसर। यहाँ पे बोल रहे रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, यहाँ पे आपको बोल रहे हैं रिक्त स्थान की पूर्ति करो। 564 को फिल इन द ब्लैंक से रिक्त स्थान से गुणा करने पे और 35 से गुणा करने पे 35 गुणा 47 गुणा रिक्त स्थान आना चाहिए। अगर यहाँ पे 546 लाते हैं और यहाँ पे 74 लाते हैं तो मुझे नहीं लगता यहाँ पे आएगा। यहाँ पे 47 लाते हैं और यहाँ पे 35 लाते हैं तो 35 इंटू पैंतीस आपका 564 नहीं होता। यहाँ पे अगर मान लो 47 लेके आए, ठीक है, तो 47 आ गया और 35 आ गया, तो यहाँ पे भी क्या आना चाहिए? 564 आना चाहिए। तो ये आपका ऑप्शन ज्यादा सही रहेगा। तो ऑप्शन नंबर आपका third will be correct answer. दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या, दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या क्या है? 99। और चार अंकों की सबसे छोटी संख्या, चार अंकों की सबसे छोटी संख्या क्या है? 1000। इनको गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? 99,000। तो option number second will be correct answer. Minus आठ बटे नौ का प्रतिलोम क्या है? माइनस आठ बटे नौ, नौ का क्या करेंगे? व्युत्क्रम करेंगे तो कितना हो जाएगा? आठ बटे नौ, माइनस में इसका व्युत्क्रम करेंगे तो नौ बटे माइनस आठ विल बी करेक्ट आंसर। तो ये आपका नौ बटे आठ माइनस नौ बटे माइनस आठ बोल दो या माइनस नौ बटे आठ बोल दो या माइनस आगे लगाया नौ बटे आठ बोल दो, तीनों के दोनों ऑप्शंस क्या होंगे? सही होंगे। तो हालांकि तीनों ऑप्शंस नहीं है, तीनों आंसर सही होते हैं। हमारा ऑप्शन यहाँ पे कौन सा करेक्ट है? Third option. क्वेश्चन नंबर 11, दिए गए चित्र का कितना भाग छायांकित है? भाग कितने हैं? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। और कितने भाग छायांकित है? 4। तो चार बट्टे दस, चार में दस का भाग दो के पाड़े से कट जाएगा तो दो बट्टे पांच सही आंसर होगा।
101 और 119 के बीच अभाज्य संख्या की भिन्न क्या होगी? ठीक है, 101 और 119 के बीच में। तो सबसे पहले बात करते हैं 101 आपके अभाज्य संख्या है या नहीं है, तो 101 हमारी अभाज्य संख्या है, 101 हमारी अभाज्य संख्या है। फिर हमारे पास 102, 102 है क्या? 102 नहीं है। 103 है क्या? 103 है। 104 है क्या? नहीं है। 105 है क्या? 105 नहीं है। 106 नहीं है। 107, 107 है। 108 अभाज्य संख्या है क्या? 108 नहीं है। 109 अभाज्य संख्या है क्या? 109 निश्चित रूप से है। 110 है क्या? 110 नहीं है। 111 है क्या? 111 भी नहीं है। 112, 112 भी नहीं है। 113, 113 है। 113 के बाद में 114 है क्या? 114 नहीं है। 115, 115 भी नहीं है। 116, 116 भी नहीं है। 117 नहीं है। 118 वो भी नहीं है। 119 वो भी नहीं है। मतलब कितनी संख्या होगी? 1 2 3 4 5, मतलब क्या हो जाएगा? फाइव बाय नाइनटीन। तो आपका option number second will be correct answer. Question number तेरह, तेरह में क्या दिया हुआ है? निम्न में से निम्न में कौन सा आरोही क्रम में व्यवस्थित है? आरोही क्रम में व्यवस्थित करना है, तो आरोही क्रम मतलब आपका असेंडिंग ऑर्डर होना चाहिए, छोटी से बड़ी संख्या के रूप में हमें व्यवस्थित करना है। पहली क्या दी हुई है? पांच बटे चौदह, दूसरी दी हुई है चार बटे सात, तीसरा दिया हुआ आपको तीन बटे आठ, चौथा दिया हुआ एक बटे सोलह और पांचवा दिया हुआ एक बटे चार। सबसे पहले इन सारी संख्याओं का हम क्या करेंगे? ल से निकाल लेंगे। तो चौदह आपको दिया हुआ है चौदह, फिर दिया हुआ है आपको सात, फिर दिया हुआ है आठ, फिर दिया हुआ है सोलह और दिया हुआ है चार। इन सारों का हम क्या करेंगे? ल से निकालेंगे, एलसीएम निकालेंगे, कितना आ जाएगा आपका 112। अब सारे के सारे जो हर है, डिनोमिनेटर है, उनको हम क्या करेंगे? 112 बनाएंगे। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा? इसको 112 बनाने के लिए, 112 बनाने के लिए 14 को हमें किससे गुणा करना पड़ेगा? 8 से। तो हर अंश को भी गुणा कर दो, कितना हो गया? 40। इसको 7 को 112 बनाने के लिए किससे गुणा करेंगे? 7 को 112 बनाने के लिए 16 से गुणा करेंगे, 16 इंटू चार कितना हो गया? 64। 8 को 112 बनाने के लिए किससे गुणा करेंगे? 8 को 112 बनाने के लिए 14 से गुणा करेंगे, 14 इंटू तीन कितना हो गया? 42। ठीक है, और उसके बाद में हम बात करते हैं, ये 16 है, 16 को ए-, 16 को 112 बनाने के लिए किससे गुणा करेंगे? 7 से, 7 से गुणा करेंगे, तो इसको भी 7 से गुणा कर दिया। 4 को 112 बनाने के लिए किससे गुणा करेंगे? 28 से, तो इसका भी क्या हो गया? 28 हो गया। तो आपका सबसे छोटी संख्या 7, 7 के लिए 1/16, उससे बाद में कितना है? 28, 28 के लिए 1/4, तो 1/4 आ गया। उसके बाद में क्या आ रहा है? 40, 40 के लिए 5/14, 5/14 आ गया। 42 के लिए 3/8, 3/8 हो गया। 64 के लिए 4/7, 4/7 हो गया। तो option number third will be correct answer. उसके बाद में नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आपको दिया हुआ तीन बट्टे चार बराबर क्या दिया हुआ आपको, तीन बट्टे चार बराबर एक्स बट्टे अट्ठाईस। फिर बोला हुआ है तीन बट्टे चार बराबर वाई बट्टे आपके बत्तीस। ठीक है, तो इसको किससे गुणा किया कि अट्ठाईस हुआ है, सात से गुणा किए तो तीन को भी गुणा किया तो कितना हो गया इक्कीस, तो x का मान कितना आ गया इक्कीस, तो इक्कीस दो ऑप्शंस में। फिर इसको किससे गुणा किया, चार को बत्तीस बन गया, चार को बत्तीस बनाने के लिए किससे गुणा किया हमने, आठ से, तो इसको भी आठ से गुणा करना पड़ेगा, कितना आ जाएगा y का मान चौबीस, तो y का मान चौबीस और x का मान इक्कीस, किसमें आ रहा है option number first will be correct answer. आपको दिया पांच सही एक बटे छह माइनस तीन सही चार बटे नौ, पांच सही एक बटे छह कितना हो जाएगा आपका इकतीस बटे छह, और ये क्या हो जाएगा माइनस सत्ताईस इकतीस बटे नौ, इकतीस बटे नौ, एलसीएम लिया दोनों का कितना आ जाएगा अठारह, अठारह में छह का भाग तीन, तीन को गुणा किया इक्यानवे, सॉरी तिरानवे, कितना अठारह में छह का भाग तीन, तीन को इक्यानवे से गुणा इकतीस से गुणा तिरानवे हो गया। अठारह में नौ का भाग दो, दो को गुणा किया माइनस कितना हो जाएगा बासठ, बासठ को किया कितना हो जाएगा इकतीस बट्टे अठारह, मतलब option number second will be correct answer. समान बिन मतलब आपकी एक जैसी आपको बिन दिखाई देनी चाहिए, मतलब उनका दोनों का डिनोमिनेटर क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। यहाँ पे अलग अलग है, यहाँ पे अलग अलग है, यहाँ पे अलग अलग है, तो समान बिन क्या हो गई आपका option number third will be correct answer. पांच से दो से एक बटे दो कितना हो जाएगा पांच बटे दो माइनस एक बटे तीन प्लस एक बटे छह माइनस एक बटे बारह। ठीक है, अब इन सारों का हम एलसीएम लेंगे, कितना आ जाएगा, इन सारों का एलसीएम आ जाएगा बारह, बारह में दो का भाग कितना हो गया छह, छह को पांच से गुणा तीस, बारह में तीन का भाग चार, चार को एक से गुणा चार, बारह में छह का भाग दो, दो को एक से गुणा दो, बारह में बारह का भाग एक, एक को एक से गुणा एक। ठीक है, तीस में से चार गया छब्बीस, छब्बीस और दो अट्ठाईस, अट्ठाईस में से एक गया सत्ताईस, सत्ताईस में हमने क्या किया, सत्ताईस में आपका बारह का भाग मतलब कितना हो जाएगा नौ बट्टे चार, नौ बट्टे चार will be correct answer. तो option number fourth will be correct answer in the question number seventeenth. ठीक है, उसके बाद में आपको क्वेश्चन नंबर एटीन, दस बट्टे बारह किसके समतुल्य है, दो के पाड़े से दोनों कट गया, कितना हो गया पांच बट्टे छह, option number first will be correct.
निम्न विकल्प में कौन सा गलत है? ठीक है, आपको बोल रहे तीन बटे चार दो बटे तीन से बड़ा है क्या? डेफिनेटली बात सही है, ये करेक्ट है। आपको बोल रहे चार बटे पांच एक बटे तीन से बड़ा है क्या? डेफिनेटली ये बात भी सही है, ये भी करेक्ट है। आपको बोल रहा है नौ बटे सात एक से बड़ा है क्या? नौ बटे सात ये भी एकदम बात सही है। आपको बोल रहे हैं एक बटे दो एक बटे चार से छोटा है क्या? डेफिनेटली ये बात गलत है, तो हमारा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। स्टेटमेंट क्या हो गया, ये आपका स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग बात कर सकते हैं, गलत है, लेकिन ऑप्शंस जो आपको क्वेश्चन पूछ रहा है उसके अकॉर्डिंग ये सही बात है। तीन सही एक बट्टे बारह कितना हो जाएगा? सैंतीस बट्टे बारह माइनस कितना हो गया सात बट्टे चार प्लस कितना हो गया आपका पांच बट्टे दो माइनस का कितना हो जाएगा आपका तीन बट्टे दो प्लस का कितना हो जाएगा एक बट्टे तीन। ये कितना सैंतीस बट्टे बारह माइनस ये कितना हो जाएगा आपका, इन सारों का एलसीएम ले लिया, कितना आ जाएगा बारह, बारह में चार का भाग तीन इक्कीस, बारह में दो का भाग, बारह में दो का भाग दिया कितना हो जाएगा छह, कितना हो जाएगा तीस, बारह में दो का भाग छह, छह को गुणा किया अठारह, बारह में तीन का भाग चार, चार को गुणा किया चार, ठीक है, कितना हो जाएगा सैंतीस बट्टे बारह माइनस इन दोनों को प्लस किया इक्यावन, इक्यावन और चार पचपन, पचपन में से अठारह माइनस किया, पचपन में से अठारह माइनस करेंगे कितना हो जाएगा सैंतीस, तो सैंतीस बट्टे बारह में से सैंतीस बट्टे बारह माइनस किया कितना हो गया पचपन में से अठारह माइनस के सैंतीस, ठीक है, तो option number fourth will be correct answer. आपको दिया हुआ है तीन बट्टे आठ का एक बट्टे चार, मतलब तीन बट्टे आठ का का मतलब गुणा एक बट्टे चार, कितना हो जाएगा तीन बट्टे बत्तीस, तो option number second will be correct answer. आपको दिया हुआ है तीन बट्टे पांच और पैंतीस बट्टे इक्कीस को गुणा करो, गुणा कर देते हैं तो पांच के पाड़े से ये गया सात बार, सात के पाड़े से ये गया तीन बार। सरलतम रूप में लिखो कितना आया दो बट्टे तीन, तो सरलतम रूप में क्या है, तो ये आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है आपको पांच सही दो बटे तीन गुणा किया कितना, जो आपका अनुचित भिन्न में कन्वर्ट किया सत्रह बटे तीन गुणा, इसको फिर क्या करेंगे अनुचित भिन्न में कन्वर्ट करेंगे कितना हो जाएगा छह और दस बटे तीन, ये हो जाएगा आपका पांच बटे तीन, इसको गुणा उल्टा कर दिया तीन बटे पांच, तीन से तीन कट गया, पांच की टेबल से दो बार, कितना आया चौंतीस बटे तीन, चौंतीस बटे तीन, option number fourth will be correct answer.
ये कह रहा है बॉक्स की जगह क्या भरोगे, चार का क्या आ गया आपका, चार की जगह अब क्या, अब क्या आ गया चौबीस, मतलब आठ से आपने गुणा की है। ये कह रहे पांच की जगह क्या आ गया पचहत्तर, मतलब आपको कितने किससे गुणा की है पंद्रह से, तो आठ बट्टे पंद्रह, that will be correct answer. तो ये आपका option number second will be correct. फिर आपको लास्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है, लास्ट क्वेश्चन में दिया हुआ है एक लीटर पेट्रोल सोलह किलोमीटर, एक लीटर पेट्रोल मतलब सोलह किलोमीटर, आपको बोला एक लीटर, एक लीटर में कितना चल रहा है सोलह लीटर, हमारे पास कितना लीटर दो सही तीन बट्टे चार, दो सही तीन बट्टे चार मतलब ग्यारह बट्टे चार लीटर। क्या करेंगे सोलह से मल्टीप्लाई कर देंगे, सोलह इंटू ग्यारह बट्टे चार, तो कितना आ जाएगा चौवालीस किलोमीटर। वो क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर। तो चौवालीस किलोमीटर कहां पे, option number fourth, that will be a correct answer. Okay, thank you.
नमस्कार दोस्तों, मैं आनंद। आज हम पेपर सॉल्यूशन करने जा रहे हैं CLC Tecno 2024 का। हम क्वेश्चन नंबर 26 से स्टार्ट करेंगे अपना मैथ सब्जेक्ट। क्वेश्चन नंबर 26 है, एक विशिष्ट कोड भाषा में T R E A S O N को R K W W I N X तथा P O U L T R Y को C N X H Y K T लिखा जाता है। अब इस भाषा में नंबर को किस प्रकार लिखा जाएगा, ये अपना एक कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है। इसको हम देखते हैं। सबसे पहले क्या करेंगे, इनमें हम नंबरिंग करके देख लेंगे कि इसमें क्या लॉजिक लगा हुआ है। हमारे पास में जैसे ये है T R E A S O N और यहाँ पे है R K W W I N X. तो मैं यहाँ पे देख पा रहा हूँ ये यहाँ ट्वेंटी है और ये ट्वेंटी फोर है, मतलब ये क्या हो रहा है प्लस फोर, और यहाँ पे एटीन और यहाँ पे है फोर्टीन, तो ये क्या हो रहा है माइनस फोर, और ये फाइव और नाइन प्लस फोर, वन और ट्वेंटी थ्री यानी minus four plus four minus four और प्लस फोर, यानी आपका क्या लॉजिक लग रहा है प्लस फोर माइनस फोर और प्लस फोर माइनस फोर का लॉजिक लग रहा है। तो ये लॉजिक ही हम यहाँ लगा देंगे। इसमें जैसे N U M B E R है अपना, तो इसमें हम plus four plus four minus four plus four minus four plus four और माइनस फोर का लॉजिक लगा देंगे। जैसे एन, एन है अपना फोर यानी फोर्टीन पे, तो फोर्टीन प्लस फोर कितना हो जाएगा एटीन, और एटीन पे क्या आ जाएगा आर। यू है अपना ट्वेंटी वन और माइनस फोर क्यों, एम थर्टीन क्यों, B two minus four क्या आ जाएगा एक्स, और अपना ई है वो फाइव पे, five plus four I, R अपना एटीन पे, एटीन माइनस फोर कितना आ जाएगा फोर्टीन, एन, यानी अपना आंसर आ जाएगा N I X Q Q R. तो आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम ट्वेंटी सेवन। किसी निश्चित कूट भाषा में नाइट को ओ डी डी जी एम तथा डी ए आर के को जी ओ वाई सी लिखा जाए तो उसी भाषा में जी आर डबल ई एन को किस प्रकार लिखा जाएगा। तो ये भी अपना कोडिंग डिकोडिंग का ही क्वेश्चन है। इसमें भी हम देखते हैं एन आई जी एच टी यानी एन आई जी एच टी को क्या लिख रहे हैं हम ओ डी डी जी एम। तो इसमें अपने को साफ पता ही चल रहा है, नंबरिंग कर लेंगे, लेकिन फिर भी हमें पता चल रहा है डायरेक्टली क्या रहा है minus one minus two minus three minus four minus five, यानी minus one minus two minus three minus four minus five. तो इसमें भी अपन यही कर देंगे जी आर डबल ई एन, इसमें क्या करेंगे minus one minus two minus three minus four minus five. तो जी माइनस वन यानी सेवन माइनस वन क्या आ जाएगा F R, eighteen minus two कितना आ जाएगा अपने पास में सिक्सटीन, और ई यानी फाइव माइनस थ्री क्या आ जाएगा टू, फिर फाइव माइनस फोर ए, फिर एन माइनस फाइव क्या आ जाएगा आई, मतलब आई ए बी पी एफ आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा ट्वेंटी सेवन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी अपना कोडिंग डिकोडिंग का ही है। एक निश्चित कोड भाषा में सिस्टर को R H R S D क्यों लिखते हैं, तो यू अंकल को क्या लिखेंगे। तो अपने को ये देखते ही पता चल रहा है इसमें क्या आ रहा है, इसमें नाइनटीन और ये एटीन, नाइन और एट, एटीन और नाइनटीन, ट्वेंटी और नाइनटीन, फाइव और फोर, एटीन और सेवनटीन, मतलब इसमें क्या हो रहा है माइनस वन हो रहा है पूरे सीरीज में। तो अपन अंकल में भी क्या कर देंगे माइनस वन, यानी U minus one T, N minus one, N minus one M, C minus one B, L minus one K और E minus one D, T M B K D क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, ये अपना एक दिशा दूरी का क्वेश्चन है। तो इसमें देखते हैं एक व्यक्ति पश्चिम की ओर चल, चलता आरंभ करता है, यानी पश्चिम की ओर जा रहा है, फिर वह दाएं मुड़ता है, फिर वह दाएं मुड़ता है और वह पुनः दाएं मुड़ता है, पुनः क्या होता है वह दाएं मुड़ता है और अंत में क्या है बाएं मुड़ता है, अंत में वह बाएं मुड़ता है। अब वह किस दिशा में जा रहा है, तो वह किस दिशा में जा रहा है, वह उत्तर दिशा में जा रहा है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा फर्स्ट ऑप्शन।
अब अपने पास में दर्पण प्रतिबिंब से क्वेश्चन आ गया। दर्पण प्रतिबिंब का क्या क्वेश्चन है, दिए गए शब्द या आकृति का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। हम इस क्वेश्चन में क्या देख रहे हैं, अपने पास में दर्पण किस साइड में लगा हुआ है, दर्पण इस साइड में लगा हुआ है, मतलब अपने पास में प्रतिबिंब बनेगा, प्रतिबिंब इस साइड बनेगा। तो देखो इस साइड बनेगा प्रतिबिंब, मतलब ये तो वैसे ही गलत हो गया, क्यों इसमें एम की पोजीशन उल्टी अपोजिट दे रखी है और इसमें भी गलत दे रखी है। फिर हम यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पे एन तो सही है, एन सही है, ओ भी सही है, आई भी सही है, बट देखो एस का कर्व है वो उल्टा बन रहा है, इसमें ऐसा बन रहा है एस का कर्व, जो कि अपने पास में कैसा बनना चाहिए, अपने पास में कर्व बनना चाहिए यूं यूं बनना चाहिए, जो कि ये भी गलत हो गया। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा आपका fourth option, option number fourth आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी दर्पण प्रतिबिंब का ही है अपने पास में। दिए गए शब्द या आकृति का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। तो हम दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात करेंगे। अपना दर्पण इस साइड में लगा हुआ है, तो इस साइड में लगा हुआ है तो मतलब ये तो फिगर बन ही नहीं पाएगी, ये भी नहीं बन पाएगी और ये भी नहीं बन पाएगी, मतलब आपका दर्पण क्या हो जाएगा, आंसर नंबर फोर्थ ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 32, ये देखो 32, इकतीस छात्र की कक्षा में अरुण सत्रहवें स्थान पे है, अंत से उसकी स्थिति बताओ। तो हमें स्टार्टिंग यानी प्रारंभ से उसकी पोजीशन पता है तो अंत से बतानी है। अपने पास में कुल छात्रों की संख्या भी गिवन है, तो हम क्या करेंगे, टोटल यानी कुल छात्र प्लस वन और माइनस स्टार्टिंग के छात्र कर देंगे, यानी 32 माइनस सेवनटीन आपका क्या हो जाएगा, 15 आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33, एक कक्षा में राजन ने 11वां स्थान प्राप्त किया तथा वह उत्तीर्ण छात्रों की सूची में नीचे से इकतीसवें स्थान पर है, यानी वह स्टार्टिंग से कितना प्रारंभ किया, 11वां, और नीचे से कितना किया उसने, इकतीसवां स्थान प्रारंभ किया। तीन छात्र परीक्षा नहीं देते हैं तथा एक अनुत्तीर्ण हो जाता है, तो कक्षा में कुल कितने छात्र थे। तो सबसे पहले हम कुल छात्र निकाल लेंगे। कुल छात्र निकालने के लिए क्या करेंगे, 31 प्लस इलेवन माइनस वन। अब हमारे पास में कितने हैं, ये कितने हो गए, 42 minus one equal to forty one, forty one ये आ गए। फिर तीन छात्र ने परीक्षा नहीं दी और एक छात्र अनुत्तीर्ण हो गया। अब मतलब अपने पास में टोटल कितने हो गए, 45। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, 45 आपका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पे लुप्त पद ज्ञात कीजिए। अपने को क्या करना है, लुप्त पद ज्ञात करना है। मतलब हम यहाँ देखेंगे कि हमारे पास में इस सीरीज में आगे कैसे बनेगी। तो ये सीरीज देखते हैं 2 5 9 19 और 37। मतलब देखते ही पता चल रहा है इसमें अपने को क्या हो रहा है कि 2 इंटू two plus one equal to five, five into two minus one equal to nine, nine into two plus one equal to nineteen, nineteen into two minus one equal to thirty seven, thirty seven into two plus one equal to seventy eight. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेवेंटी एट योर आंसर। अगला क्वेश्चन, ये भी लूप पद ज्ञात करना है। इसमें भी, इसमें हमें क्या करना है, इसमें हमें सबसे पहले हम डिफरेंस निकालते हैं। डिफरेंस निकाल के क्या करेंगे, देखेंगे कि इसमें कितने का क्या डिफरेंस आ रहा है। तो यहाँ पे 56 और 90, इनमें कितने का डिफरेंस आ रहा है, 34, 34। यहाँ पे कितने का आ रहा है, 42, यहाँ पे 52 और यहाँ पे 64। मतलब हम डबल डिफरेंस से देखेंगे तो ये कितना हो गया, 8, 10, 12 और यहाँ पे हम क्या कर देंगे, 14, सॉरी 14 करेंगे तो 64 प्लस 14 कितना हो जाएगा, 78 और 248 प्लस 78 अपना हो जाएगा 326 आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित श्रृंखला में आगे आने वाली आकृति का चयन कीजिए। अपने पास में क्या है कि फिगर सीरीज है, आकृतियों की सीरीज दी हुई है, तो इसमें हम क्या करेंगे, ये सीरीज देखेंगे कि आगे कौन सा ऑप्शन अपना सही होगा। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि ये जो एक फिगर गिवन है ये क्या हो रहा है, क्लो एंटी क्लॉकवाइज में रोटेट हो रहा है। हाँ, एंटी क्लॉकवाइज में रोटेट हो रहा है, तो ये फिगर को हम यूं रोटेट करेंगे। तो यू रोटेट करने पे ये जो डार्क शेडेड पोर्शन है ये क्या हो जाएगा, अपर साइड में हो जाएगा, जो कि आपके ऑप्शन सेकंड, फोर्थ और थर्ड में नहीं है, किसमें है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट में, जो सही है आपका। क्वेश्चन नंबर 37, निम्नलिखित श्रृंखला में आगे आने वाली आकृति का चयन कीजिए। अब इसमें क्या करना है अपने को, सीरीज ये चेक करनी है। तो देख रहे हैं कि हम यहाँ पे फर्स्ट में ये लाइन फर्स्ट है, एक है, ये भी एक है, ये भी एक है, और ये जो लाइन है ये कितनी है, एक दो तीन, यहाँ पे दो लाइन है, ये भी दो लाइन है, ये भी दो लाइन है, यहाँ पे तीन लाइन है, तीन लाइन है, तो यहाँ भी क्या हो जाएंगी, तीन लाइन हो जाएंगी। और यहाँ देखो एक लाइन, दो लाइन और ये तीन लाइन हो रही है, तो ये भी तीन लाइन हो जाएंगी। मतलब अपने पास में तीन तीन लाइन की पेयर से फिगर बनेगी। तो ऑप्शन नंबर थर्ड करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 38, निम्नलिखित श्रृंखला में आगे आने वाली आकृति का चयन कीजिए। तो अब इसमें हमें आगे आने वाली आकृति देखनी है बेटा। तो यहाँ देखते हैं हम टू सर्किल है, फिर यहाँ थ्री हो रहा है, फिर यहाँ सर्किल थ्री हो रहा है, मतलब ये हाँ। फिर अपने पास में आगे आएंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, सर्कल फोर हो जाएंगे। ऐसे करने पे हमारे पास में यहाँ पे सर्कल कितने हो जाएंगे, फोर सर्कल हो जाएंगे। और ये देखो थ्री ट्रायंगल, थ्री ट्रायंगल, बाद में फोर ट्रायंगल, तो यहाँ भी क्या आ जाएंगे आपके पास में फोर ट्रायंगल आ जाएंगे। मतलब आपका option number fourth is correct.
अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनचालीस, दिए गए आरेख में कौन सा आरेख दिए गए विवरण में सही संबंध दर्शाता है? यानी अपने को सही संबंध देखना है। वेन आरेख का आपके पास में क्वेश्चन है, तो इसमें देखो महिलाएं, बहनें और अध्यापक, मतलब कि सारी की सारी बहनें क्या होती हैं, महिला होती हैं, लेकिन कुछ महिला और कुछ बहनें क्या हो, हो सकती हैं, अध्यापक हो सकती हैं। मतलब आपके पास में ऐसा फिगर बनेगा, तो ऐसा फिगर आपके पास में ऑप्शन नंबर फोर्थ में है। Option number fourth is correct. Next question, question number forty, दिए गए शब्द या आकृति का दर्पण प्रतिबिंब ज्ञात कीजिए। अपने को इसमें क्या करना है, दर्पण प्रतिबिंब बनाना है। तो दर्पण प्रतिबिंब देखना होगा कि अपने पास में दर्पण किस साइड में है, तो दर्पण इस साइड में है तो हम क्या बनाएंगे, फिगर इस साइड में बनाएंगे। तो अब देखो हमारे पास में ऐसी कौन सी फिगर है, यानी आपके पास में जो ये ट्रायंगल है इसके अंदर एक सर्कल बना हुआ है, और जो ये शेडेड पोर्शन है, ये शेडेड पोर्शन इसके पास में आएगा, क्यों, सबसे पहले ये आएगा और ये यहाँ आएगा, ये देखना होगा अपने को। तो इसमें देखो ऐसा शेडेड पोर्शन इसमें है, लेकिन ये जो लाइन है ये यहाँ इसी साइड में है, तो ये भी गलत हो गया, और ये भी गलत है, और ये भी गलत है। तो option number first is correct.
Welcome students, स्वागत है आपका टेक्नो 2024 सॉल्यूशंस में। मैं हूं राकेश कुमार। जो हम सॉल्व कर रहे हैं फिजिक्स का पेपर, जिसमें हम फर्स्ट क्वेश्चन लेते हैं 41। 250 मिलीमीटर बराबर है 250 मिलीमीटर किसके बराबर होता है? इसको लीटर में कन्वर्ट करता है तो आपने सीखा होगा कि यदि हम मिलीलीटर जो है उसको 1000 से मल्टीप्लाई कर देंगे, डिवाइड कर देंगे तो अपने पास सॉल्यूशन आ जाएगा किसमें, लीटर में, और ये अपना सॉल्यूशन हो जाएगा कितना, one by four, option first. Next question है अपने पास, कौन सा गलत है? ये अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी चीज़ें इसमें आ रही हैं। आपको पता होना चाहिए कि सबसे पहले आता है किलोमीटर, फिर आएगा हेक्टोमीटर, फिर आएगा डेकामीटर, फिर आएगा मीटर, फिर आएगा डेसीमीटर, फिर आएगा सेंटीमीटर और लास्ट होगा अपना मिलीमीटर। इनमें से देखो यहाँ डेकामीटर मिल रहा है, किससे किसमें कन्वर्ट करना है, डेसी में। ये इधर से इधर जाना है, मतलब हमें टेन से मल्टीप्लाई करना है। यहाँ देखो एक गैप, दो, फर्स्ट गैप हो गया, सेकंड गैप हो गया, यानी अपने को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ हंड्रेड डेकामीटर दे रखा है, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो डेसीमीटर आ रहा है, यानी करेक्ट है ये। नेक्स्ट है एक थाउजेंड डेसीमीटर से सेंटीमीटर बनाना है, तो डेसी टू सेंटी जा रहे हैं, यानी टेन से मल्टीप्लाई करना है। तो टेन से मल्टीप्लाई करने पर थाउजेंड को फिर से टेन थाउजेंड आ रहा है, ये भी सही है। यहाँ वन किलोमीटर में आपको सबको ऑलरेडी पता है कितने मीटर होते हैं, थाउजेंड मीटर होते हैं। तो अपने पास बचा कौन सा, टेन डेकामीटर। अगर डेकामीटर को डेसी में कन्वर्ट कर रहे हैं तो हमें यहाँ किससे मल्टीप्लाई करना था, हंड्रेड से करना था, लेकिन यहाँ कितने से हुआ है, टेन से। इसका मतलब ये अपना ऑप्शन गलत है, ऑप्शन हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस प्रकार, निम्नलिखित किस प्रकार समान है? समान है ये सब आपने पढ़ी होंगी। ये क्या है? सभी सिंपल मशीन्स हैं, सरल मशीनें हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44, द्वितीय श्रेणी लीवर में, द्वितीय श्रेणी लीवर जो होता है उसमें क्या होता है? इस तरह से एक एफर्ट होगा, एक तरफ फुलक्रम जो आधार या आलम जिसको कहें, बीच में लोड होता है और यहाँ एफर्ट होता है, प्रयास होता है, तो बीच में लोड होता है। तो लोड जो है वो कहाँ है, बीच में कौन से में है? सेकंड ऑप्शन में। इसका मतलब आपके लिए सेकंड ऑप्शन बिल्कुल सही होगा। नेक्स्ट है, काम को आसान बनाने के लिए एक पहिया ढेला किन दो सरल मशीनों का उपयोग करता है? किन दो, आ, यहाँ देखो क्या क्या होता है पहिया ढेला में, पहिया होता है, उसमें साथ साथ वो यूज करता है किसका, धुरी का, और एक उसमें क्या चाहिए, लीवर का। तो नेक्स्ट अपने पास आ जाएगा, ये जो ऑप्शन है इसमें आ जाएगा कौन सा, सेकंड। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सी पृथ्वी की सबसे पतली परत है? जो आउटर लेयर होती है सबसे ऊपर वाली, जिसको हम भूपर्पटी कहते हैं, वो सबसे क्या होती है, पतली होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 47, निम्नलिखित में से कौन सा स्थल मंडल का वर्णन करता है? तो यहाँ स्थल मंडल में ऊपरी भाग में कौन कौन सी चीजें आती हैं, वो है भूपर्पटी और ऊपरी भूप्रवाह को स्थल मंडल में शामिल किया जाता है, ऑप्शन नंबर 2। नेक्स्ट आ जाएगा, पानी को उबालने के लिए निम्न में से किस प्रकार की ऊर्जा की आवश्यकता होती है? देखो कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, बिल्कुल आपको पता है कि पानी को गर्म करने के लिए कौन सी उष्मा चाहिए, आ, कौन सी ऊर्जा चाहिए, उष्मा ऊर्जा। नेक्स्ट आ जाएगा, किसी वस्तु को जमीन से ऊपर एक निश्चित ऊंचाई से छोड़ा जाता है, जब वह जमीन पर आती है तो उसके पास होती है। प्यारे बच्चों, जब अपन उसको ऊपर से छोड़ेंगे तो उसके पास स्थितिज ऊर्जा होती है, जो ही अपन उसको छोड़ेंगे तो पृथ्वी का जो गुरुत्वाकर्षण है उसको खींचेगा, उससे उसके पास कन्वर्ट हो जाती है कौन सी, काइनेटिक एनर्जी यानी गतिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा किसमें बदल जाती है, गतिज ऊर्जा में बदल जाती है। ऑप्शन आ जाएगा कौन सा, थर्ड। नेक्स्ट ऑप्शन है अपने पास, बलों के युग्म का चयन करें जो संपर्क बल हैं, यानी इसमें से वो छांटने हैं जो संपर्क बल हैं। तो यहाँ चुंबकीय बल संपर्क बल नहीं है, इसका मतलब ये नहीं हो सकता। स्थिर विद्युत बल, गुरुत्वाकर्षण बल, ये भी क्या है, संपर्क बल नहीं है। घर्षण बल बिल्कुल है, मांसपेशीय बल ये भी है, तनाव बल है ये भी है, इसका मतलब अपने पास ऑप्शन आ जाएगा थर्ड। उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छा पेपर आपने दिया होगा। Thank you.
प्रिय विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 5 टेक्नो 2024 का सॉल्यूशन कर रहे हैं। केमिस्ट्री वाला पोर्शन हम लोग कवर करेंगे, जिसमें क्वेश्चन नंबर 51 जो आपसे पूछा गया है कि बेटा सौर ऊर्जा किस प्रकार का प्राकृतिक संसाधन है, यानी कि सूर्य की जो रोशनी आती है, सूर्य का जो प्रकाश है, वो कौन से टाइप का संसाधन है। देखो सूर्य का प्रकाश कभी खत्म नहीं होगा, कभी खत्म नहीं होगा, तो बेटा इसको अपन क्या बोलेंगे, अक्षय, इनएग्जॉस्टिबल, अक्षय। क्वेश्चन नंबर 1 अधिनियम सबसे पहले कब बनाया गया था? तो बेटा 1927 में, 1927 में इसको बनाया गया था। सिंपल क्वेश्चन। कौन सी विधि वाष्पीकरण के विपरीत होती है? वाष्पीकरण का मतलब होता है जल का बाष्प में कन्वर्ट होना। अब विपरीत पूछा है मतलब उल्टा करो, बाष्प का जल में कन्वर्ट होना। बाष्प जल में कन्वर्ट कब होगी? जब उसको हम संघनन करेंगे, यानी कि बाष्प को इकट्ठा करेंगे, जल में कन्वर्ट करेंगे तो संघनन हो जाएगा।
जब पानी उबलता है तो क्या बनेगा बोलो? भाप। क्या पानी उबलने से बारिश की बूंदें बनती हैं? नहीं। क्या पानी उबलने से बर्फ बन जाती है? नहीं। तो आंसर क्या बनेगा? भाप। संपूर्ण जल को संरक्षित कंजर्व कैसे कर सकते हैं? पूरा की पूरा वाटर है, उस वाटर को कंजर्व कैसे करते हैं? तो वो करते हैं बेटा वाटर साइकिल से, जल चक्र से हम उसको संग्रहित कर सकते हैं। भारी कणों को नीचे पैंदे में बैठने को कहा जाता है कि भारी कण जो नीचे पैंदे में बैठ जाते हैं तो उन भारी कणों को क्या कहते हैं बेटा? उनको कहते हैं तलछट, सेडिमेंट्स। ठोस का द्रव में परिवर्तित हुए बिना, द्रव में परिवर्तित हुए बिना गैस में परिवर्तित होना क्या कहलाता है? ये कह रहा है सॉलिड को लिक्विड में चेंज नहीं करना है, डायरेक्ट गैस में चेंज करना है, उसको बोलते हैं अपन ऊर्ध्वपातन। क्या बोलेंगे बेटा? ऊर्ध्वपातन। का है ऊर्ध्वपातन? ये रहा। बर्फ का पानी में बदलना, बर्फ पानी, बर्फ पानी मतलब सॉलिड लिक्विड मतलब पिघल गया, पिघल गया मतलब गल गया, गल गया मतलब गलन। सिंपल क्वेश्चन। वायु दाब को नापने के उपकरण को क्या कहेंगे बेटा? किस उपकरण से वायु का दाब नापा जाता है? तो वो उपकरण है बैरोमीटर। कौन सा? बैरोमीटर। भारत के उत्तरी भाग में कौन सी जलवायु पाई जाती है बेटा? उत्तरी भाग यानी कि ऊपर की बात कर रहा है, दिल्ली की तरफ की बात कर रहा है, उसमें कौन सी टाइप की जलवायु मिलेगी? तो वो जलवायु है बेटा उपोष्ण कटिबंधीय आर्द्र। याद रखना इसको, उपोष्ण कटिबंधीय आर्द्र। तो ये बेटा हमारा टेक्नो का 2024 केमिस्ट्री का सॉल्यूशन था और उम्मीद है मुझे आपके सभी क्वेश्चन आपके बिल्कुल करेक्ट हुए होंगे। थैंक यू, जय श्री राम।
नमस्कार दोस्तों, मैं सुबोध शर्मा CLC Sikar से। हम लोग टेक्नो 24 का यहाँ पर सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। सब क्लास है फिफ्थ और सब्जेक्ट है बायोलॉजी। बायोलॉजी का स्टार्ट होते हैं क्वेश्चन नंबर 61 से। तो अपन फर्स्ट क्वेश्चन से चलते हैं। तो अपना जो पहला क्वेश्चन है वो होते हैं, वो क्या है? पक्षियों की विशेषताएं। अपने पास में पहला क्या आ गया? पक्षियों की विशेषता क्वेश्चन आ गया। तो इसमें देखते हैं क्या है। उनके शरीर का आकार, चिकने मुलायम पंख, खोखली हड्डियां और चोंच, ये चारों ही विशेषताएं किसकी होती हैं? पक्षियों की होती हैं। तो जो कि उनको उड़ने में क्या करती हैं? हेल्प करती हैं, उनको सहायता करती हैं। तो इसका जो सही ऑप्शन होगा वो कौन सा हो जाएगा? फोर्थ। पहला A B C and D, इसका सही आंसर कौन सा हो जाएगा? फोर्थ हो जाएगा। नेक्स्ट, नीचे जलीय जंतु को अनुकूलन दिया गया है। देखते हैं क्या क्या दे रखा है। एक सुव्यवस्थित शरीर दे रखा है, श्वास नली दे रखी है, झिल्लीदार पैर दे रखे हैं, गलफड़े दे रखे हैं और पंख दे रखे हैं। जलीय जीव पानी में आसानी से विचरण करते हैं। क्या करते हैं? तैर सकते हैं, जिनके, जिसके उपयोग से उपरोक्त अनुकूलन में सहायता मिलती है। देखते हैं तो देखो अपने पास में पांच ऑप्शन दे रखे हैं भाई। इसमें सबसे पहले सुव्यवस्थित शरीर तो होगा, लेकिन इनके अंदर क्या नहीं होती? श्वास नली नहीं होगी। क्या नहीं होगी? श्वास नली नहीं होगी। झिल्लीदार पैर भी होंगे, गलफड़े भी मतलब क्या, गिल्स भी होंगे, फिन्स भी होंगे, पंख भी होंगे। इन सबसे, सबसे, सबकी वजह से ये क्या कर पाते हैं? इजी वे से उस पानी के अंदर तैर पाती है। लेकिन होगा क्या नहीं? श्वास नली यानी ट्रैकिया नहीं प्रेजेंट होगा इनके अंदर। तो इसका जो सही आंसर होगा वो कौन, कौन सा होगा? फोर्थ नंबर। केवल first, third, fourth and fifth.
नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन सा सही युग्म है? सही युग्म देखना अपन को, सही युग्म। तो पहला क्या ऑप्शन है? आत्र, आंत्र ज्वर, सांस लेने में कठिनाई, फिर डिप्थीरिया, शरीर पे लाल चकत्ते पड़ना, रक्तक्षीणता, शारीरिक बुखार या फिर दर्द। फिर ऑप्शन नंबर फोर्थ है पीलिया। पीलिया के अंदर क्या होगा? आंख, नाखून व मूत्र का पीला पड़ना। तो इसका सही युग्म देखना है ना अपन को, तो सही युग्म में कौन सा सही होगा? पीलिया, आंख, नाखून और मूत्र का पीला पड़ना। फिर है वे मांसपेशियां जो हमारे नियंत्रण में है और चलने फिरने में हमारी मदद करती हैं, तो वो कौन सी हो जाएगी? वो हो जाएंगी बेटा रेखीय मांसपेशियां। ये मांसपेशियां अपने नियंत्रण में होती हैं और अपने अपनी बॉडी को, अपने शरीर को चलने फिरने में क्या करती हैं? मदद करती हैं। फिर देखिए निम्नलिखित में से कौन सा हृदय और फेफड़ों को सुरक्षा कवच की तरह का काम करता है? कौन करेगा? रीढ़ की हड्डी नहीं हो सकता, बिल्कुल भी नहीं हो सकता। खोपड़ी या कपाल, बिल्कुल ये भी नहीं हो सकता। अस्थि, अस्थिल पंजर और जांघ की हड्डियां। तो आपका जो अस्थिल पंजर है जिसको पर रिब केज भी बोलते हैं, ये रिब केज जो होता है वो हृदय को और फेफड़ों को दोनों को क्या करता है? सुरक्षा कवच की तरह काम करता है। तो इसका आंसर कौन सा होगा? थर्ड, अस्थिल पंजर। बीज का कठोर आवरण क्या कहलाता है? तो देखिए, तो अपने पास में चार ऑप्शन, क्या बीज का आव, बाहर का जो आवरण उसको अपन क्या बोलते हैं? आवरण बोलेंगे। तो कौन अपने पास ऑप्शन कितने हैं? चार। बीजावरण है, बीज पत्र है, अध्यावरण है और बाह्य चोल है। तो बीज का आवरण मतलब बीजावरण, तो इसका कठोर आवरण क्या, इसको क्या बोलेंगे अपन? बीजावरण बोल देंगे। तो इसको अपन क्या बोल देंगे? बीजावरण। इसको अपन बोलते हैं सीड कोट बोलते हैं इंग्लिश के अंदर। नेक्स्ट, भारत में जून से अक्टूबर महीने में कौन सा है? जून टू अक्टूबर, जून टू अक्टूबर का महीना कौन सा होता है? समर सीजन वाला होता है। कौन सा होता है? समर सीजन में। और समर सीजन के अंदर हमेशा कौन सी फसल बोई जाती है? अपने को कौन सी फसल बोएंगे? खरीफ की फसल बोएंगे। कौन सी फसल बोएंगे भाई? खरीफ की फसल बो देंगे इसके अंदर। ठीक है, नेक्स्ट, सड़क सुरक्षा का अनुशंसा। देखिए एक्चुअल के अंदर होते तो सारे ही हैं, लेकिन इसके अंदर अपन को एक चूज करना है। तो जब भी गाड़ी चलाते हैं तो उसके अंदर जो स्पीड लिमिट होती है वो हमेशा नियंत्रण में होनी चाहिए। तो इसके लिए इसका आंसर कौन सा होगा? स्थायी गति सीमा। नेक्स्ट, स्नायुबंधन की चोट को कहा जाता है। स्नायुबंधन, स्नायुबंधन की चोट को अपन क्या बोलेंगे? मोच का पैरों में आ जाना। किसकी वजह से? स्नायुबंध की वजह से। किसकी वजह से? स्नायुबंधन की वजह से।
ऑप्शन नंबर होगा फोर्थ। लास्ट है, यदि आपके शहर में अतिसार, अतिसार किसको बोलते हैं? डायरिया को बोलते हैं। किसको बोलेंगे? डायरिया को बोलेंगे। तो आपको निम्नलिखित में से कौन सी सावधानियां रखनी चाहिए? तो अपने अपने ऑप्शन चार हैं, साफ उबला हुआ पानी, पानी ही पिए, पानी की खुली टंकियों को ढक दें, अपने आसपास कीटनाशकों का छिड़काव करें, छींकते समय अपनी नाक को ढकें। तो इसका आंसर कौन सा हो गया? फर्स्ट। फर्स्ट है साफ उबला हुआ पानी ही पीना चाहिए। Okay, thank you.